नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल ADDA GURU पे। लास्ट कुछ दिनों में काफ़ी ज़बरदस्त रिजल्ट आए हैं, चाहे वो स्मॉल लीग हो चाहे वो ग्रैंड लीग हो। आप लोग देख सकते हैं लास्ट मैच में जो इंडिया का मैच था उसमें नीतीश रेड्डी कैप्टन भी था। इस ग्रैंड लीग में लगातार भाई काफ़ी ज़बरदस्त रैंक आ रहे हैं। तो ये कैसे हो रहा है? सिर्फ और सिर्फ पंटर्स की वजह से, जिस पे आप रिस्क लेना चाहते हैं, दुनिया रिस्क ले रहा है। अगर ऐसे लोगों को अगर आप कैप्टन वाइस कैप्टन बनाते हैं और साथ ही साथ में टीम में भी जगह देते हैं तो आपका ग्रैंड लीग लग सकता है। तो कुछ ऐसे प्लेयर्स बताने वाला हूँ इस वीडियो में। इसी के साथ में स्मॉल लीग का क्या टीम रहने वाला है उसके बारे में भी बताऊंगा। क्या ये मैच हाई इन्वेस्टमेंट है, लो इन्वेस्टमेंट है, कितना इन्वेस्ट करना चाहिए वो सारा चीज़ बताऊंगा। विनिंग चांसेस किसका है वो सब चीज़ समझाऊंगा। तो आप लोगों को क्या करना है भाई, लास्ट कुछ मैच के अगर रिजल्ट ही देखने हैं, क्योंकि बैक टू बैक प्रॉफिट कमाना मुश्किल होता है, फिर भी हम लोग प्रॉफिट कमा के दे रहे हैं और आपका लॉस कवर कर रहे हैं। तो आप लोग कैसे जुड़ सकते हैं हमारे साथ TELEGRAM पे? TELEGRAM का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में है और फर्स्ट कमेंट में मैंने पिन कर दिया है। तो पहले कमेंट से आप हमारे TELEGRAM पे जुड़ सकते हैं। अगर आपका लॉस कवर करना तो जल्दी से जाके जुड़ जाइए, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादातर प्रॉफिट पे प्रॉफिट होता है, खासकर स्मॉल लीग में। ठीक है, बाकी ग्रैंड लीग तो देखो एक लक का मैटर है, तो उसको भी हम लोग क्रैक करने की कोशिश कर रहे हैं। चलिए हम लोग बात कर लेते हैं आज के मैच की। आज जो है इंडिया वर्सेस बांग्लादेश का तीसरा T20I मैच होगा, हैदराबाद में खेला जाएगा और गाइज सात बजे से लाइव देखने को मिलने वाला है। तो क्या ये मैच रिस्की है? जी हाँ, थोड़ा सा रिस्की डेफिनेटली है। जैसे कि मैं आपको अक्सर कहता हूँ कि हम लोग प्रॉफिट कमा जाएंगे जो मैच नॉर्मल अच्छा होता है। रिस्की क्यों है? एक तो बारिश की चांसेस है, फोर्टी परसेंट चांस बारिश का है। पहला चीज़, जब भी मैं आपको बताया हूँ कि बारिश अगर होता है तो थोड़ा सा मैच रिस्की हो जाता है, क्योंकि पिच का कई बार सडनली नेचर चेंज हो जाता है और इसी के साथ में कभी-कभी यार ओवर्स कट जाते हैं, कई सारा चीज़ रीज़न रहता है। इसी के साथ में अभी जो टीम इंडिया दिखाया लास्ट मैच में, जो एक्सपेरिमेंट किया है, ऑलरेडी देखो सीरीज हाथ में हो चुका है, लेकिन जो बात करें जो दिखाया है, मतलब जो एक्सपेरिमेंट किया है वो आप यार अनप्रिडिक्टेबल होता है कि आपके मेन गेंदबाज से आप बॉलिंग ना कराओ और जो एक्सपेरिमेंट बेस पे आप बॉलिंग करा रहे हो तो आप कितने को ही ट्राई कर सकते हो। एक्सपेरिमेंट बेस्ड बॉलिंग का मतलब ये है वो उनको दिया जा रहा है जिन पे वो लोग ये देखना चाहते हैं कि भाई बंदा कितना कर सकता है। इसका मतलब यही है वो जो न्यू कमर्स है इनका ज़्यादा यूज़ किया जा रहा है। लेकिन अगर न्यू कमर्स फ्लॉप होते हैं तो डेफिनेटली वहीं पे क्या हो जाएगा कि ये जो पुराने चावल हैं या फिर आप समझ लीजिए कि जो एक्सपर्ट हैं, जो ऑलरेडी इतने बड़े-बड़े खिलाड़ी हैं, उनका फिर दोबारा से यूज़ होगा। तो ये थोड़ा सा समझने की कोशिश करिए। लास्ट मैच में जैसे हम लोगों ने देखा कि आर्शदीप के ओवर कट गए, हार्दिक के ओवर कट गए, डेफिनेटली यार ये मेन गेंदबाज भी हैं। और इसी के साथ मैं बात करूँ जो हमारे पास में वरुण चक्रवर्ती, वो चलो मेन गेंदबाज के रूप में हैं, मगर वो भी थोड़े नए ही हैं, है ना। रियान पराग से करा रहे हैं, अभिषेक शर्मा से करवा रहे हैं, तो आप लोगों को थोड़ा सा ये चीज़ अगर एक्सपेरिमेंट देखने को मिलेगा तो भैया डेफिनेटली ओवर कटने वाला है, तो थोड़ा सा रिस्की मैच हो जाएगा। ठीक है, तो आप लोग अगर ग्रैंड लीग खेलते हैं तो पुराने चावल, नए चावलों को लो, ठीक है। और अगर आप स्मॉल लीग खेलना चाहते हो तो फिर पुराने चावल के साथ में खेलेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो का पूरा स्टैट्स और क्या होने वाला है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों मैं बात करूंगा स्मॉल लीग, क्योंकि स्मॉल लीग में विजन पे खेलता हूं और आप लोगों को पता है वहां पर मैं तीन बल्लेबाज लेना इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो ऐसे केस में डिफिकल्ट हो जाता है कि सामने वाला बंदा क्या लेके आएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ कोशिश करूँगा कुछ रिस्की पिक्स के बारे में बताने की, जिसको अगर आप लेते तो आपके टीम में शायद से आप वन साइडेड विन कर जाए और उनके चलने की चांसेस भी काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले तो देखो संजू सैमसन सबसे सेफ पिक है। एक तो कैप्ट विकेट कीपिंग से थोड़ा सा एक्स्ट्रा पॉइंट्स मिल जाते हैं, कुछ बल्लेबाजी हो गया तो वहाँ पर भी पॉइंट्स मिल जा रहे हैं, ठीक है। तो ये एक चीज़ है। बाकी देखो अगर मैं ग्रैंड लीग की बात करूँ तो क्योंकि आपको सात तीन बल्लेबाज लेने ही होंगे और थोड़े से बॉलर्स लेने होंगे, तो वहाँ पर आप एक रिस्क ले सकते हो, क्योंकि देखो अभी तक कोई भी मैच में परफॉर्मेंस वाह वाला तो आया नहीं है भाई, बस रन आउट करवाए, ठीक है। तो वो वाला फैक्टर अभी तक आया नहीं है, तो उसके जगह पे लिटन दास, ठीक है, टीम मैनेज कर देंगे और उसकी जगह पे आप लोग, क्योंकि इंडिया के प्लेयर्स की तरफ से ज़्यादा पॉइंट्स आने वाले हैं, है ना, तो आप वो एडजस्टमेंट करने के लिए आप लिटन दास को लेकर फिर आप ले सकते हो, ठीक है, क्योंकि आपको प्लेयर्स रोटेट करने होंगे और वो कौन से प्लेयर्स है आगे बताऊंगा। तो अभी के लिए स्मॉल लीग में संजू सैमसन सबसे सेफ चॉइस है, ठीक है। रन, हाँ यहाँ पर से बात कर लेते हैं पिच कैसा है दोस्तों, रन पड़ता है यहाँ पर काफ़ी ज़बरदस्त रन पड़ता है। बाकी फाइनल पिच रिपोर्ट आप तब भी TELEGRAM पे एक बार देख लेना, क्योंकि एट द एंड हम लोगों को फाइनल पता चल जाएगा कैसे पिच पे खेला जा रहा है। बाकी यहाँ पर से रन पड़ते हैं, फास्ट बॉलर्स को भी काफ़ी ज़बरदस्त मिलता है, थोड़ा बहुत स्पिनर्स को लिए रहता है। ये पिच रिपोर्ट है, ठीक है। बाकी हम लोग फाइनल जो है TELEGRAM पे बता देंगे। सो बात कर लेते हैं अभिषेक शर्मा। दोस्तों पिक अभिषेक शर्मा को इस वजह से कर रहा हूँ क्योंकि देखो एक तो बल्लेबाजी पिच है ही नो डाउट, और पहले बल्लेबाजी करेंगे, नए खिलाड़ी को मौका भी दिया जा रहा है, बॉलिंग से मौका दे रहे हैं, बल्लेबाजी से मौका दे रहे हैं, खिलाड़ी में दमखम है, बस थोड़ा नया खिलाड़ी है, तो इस वजह से देखते हैं किस तरीके से परफॉर्मेंस आने वाला है। बट आपके टीम में अच्छे चॉइस रहेंगे क्योंकि मौका मिलेगा, ठीक है। ओपन कर रहे हैं ना अभिषेक शर्मा, तो मौका मिल रहा है, तो इस वजह से अच्छे चॉइस होंगे। साथ ही साथ में बॉलिंग का भी थोड़ा बैकअप रहता है, तो लेके चलिए। दूसरा दोस्तों सूर्य कुमार यादव, मस्ट पिक है सूर्य कुमार यादव। क्यों है? क्योंकि भैया सूर्य कुमार यादव जो है T20I के इतने बड़े खिलाड़ी हैं, कभी भी शतक बना सकते हैं, ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर सकते हैं, दोनों मैच में चले नहीं है, तो इस मैच में चलने की संभावना फिर से बन भी सकता है, है कि नहीं है। और पहले इंडिया बैटिंग करता तो ऐसे केस में तो भाई फाड़ ही सकता है, सबकी आग लगा सकता है, तो इस वजह से लेके चलिए सूर्य कुमार यादव को। अब आगे चलते हैं भाई, यहाँ पर दोस्तों रिंकू सिंह, मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया था भाई कि रिंकू सिंह लोगों का सिलेक्शन नहीं है, बंदा प्रमोट हो गया तो फोड़ देगा, और वही चीज़ हुआ लास्ट मैच में। अब ये देखो अनप्रिडिक्टेबल हो जाता है ना कि आप प्रमोट करोगे या नहीं करोगे, तो भाई सिंपल सी बात है, वो आपके ऊपर फिर से चॉइस रहने वाला है रिंकू सिंह का। हमेशा से बोलता हुआ आया हूँ भाई, कभी भी ये बहुत ताबड़तोड़ बल्लेबाजी और लास्ट मैच में दिखा भी दिया बंदे ने, तो आपकी मर्जी आप लेना चाहते हो या नहीं लेना चाहते हो, हम लोग अभी बाद में डिसाइड करेंगे। इसी के साथ मैं कुछ खिलाड़ी का नाम और ले लेता हूँ, जैसे इन शांतो, देखो शांत तो शांत है, बांग्लादेश अगर रन बनाता है और बैटिंग आता है पहले, तो ऐसे केस में शांतो अच्छा कर सकता है, ठीक है, अच्छा कर सकता है, रन बना सकता है, तो आपकी मर्जी, आप क्या करना चाहते हो। तो बैटिंग पहले आता है तो मैं शांतो के साथ जा सकता हूँ, या फिर तौहीद हृदय। दोस्तों <clears throat> है पंद्रह परसेंट सिलेक्शन, खिलाड़ी में दमखम है, ग्रैंड लीग अगर खेलना चाहते हो तो ऐसे खिलाड़ी को ज़रूर लिया करो। मैं आपको अक्सर कहता हूँ और आप देखते भी हो मेरे टीम के रोटेशन में होते हैं, तो आपको मैं समझा दूँ, लोग नहीं लेते हैं लेकिन इनको आप एक आध टीम में ट्राई ज़रूर किया करो। जैसे मैंने नीतीश रेड्डी को लेके कैप्टन भी किया हुआ था, तो तौहीद हृदय में दमखम है, लेकिन बस बात इतना है कि इंडिया का टीम है, ज़्यादा अभी नहीं चल रहा है, लेकिन किस दिन चल जाएगा नहीं पता था, तो दमखम वाले खिलाड़ी को ग्रैंड लीग में लेना पड़ता है, ठीक है। तो आप तौहीद हृदय पे भी ज़रूर सोचिए, कैसे सिचुएशन में सोच सकते हैं, दोनों सिचुएशन में सोच सकते हैं, चाहे पहले बैटिंग आए चाहे बाद में बॉलिंग आए, तो सोचने का काम आपका है कि आप ले रहे हो या नहीं ले रहे हो। खिलाड़ी अच्छा है वो आपकी मर्जी है, ठीक है। बाकी देखो परवेज़ की मैं बात नहीं करने वाला क्योंकि उतने अच्छे नहीं रहेंगे, टी हसन को भी नहीं लेने वाला, तिलक वर्मा का यहाँ पर से तो दे रखा है सिलेक्शन कि खेल रहे हैं, बाकी स्क्वाड में आ, ये स्पिन में नहीं थे, लेकिन हाँ इनको नए कमर्स को मौका मिल रहा है, तो भैया दमखम है बंदे में, स्पिन भी कराना जानते हैं, तो मौका मिलता है तो थोड़ा सा बल्लेबाजी भी ऊपर में आ जाता है कई बार, तो आप डेफिनेटली सोच सकते हैं अपने जीएल में, क्योंकि लोग नहीं सोचेंगे तो ऐसे कंडीशन में आप ज़रूर सोचिए, क्योंकि टीम इंडिया नए लोगों को थोड़ा ज़्यादा मौका मिल रहा है ना बांग्लादेश के सामने। इसके बाद में बात कर लेते हैं, मैं बैटिंग सेशन में आऊँगा, एक बल्लेबाज और लेना ज़रूरी है, उसके बारे में मैं आपको लास्ट में बता दूंगा, जिससे कि मैं आपको समझा पाऊँ, ठीक है। हार्दिक पांड्या 92% सिलेक्शन है, और आप लोगों को मैंने जो टीम दिया था आप लोगों ने देखा होगा, हार्दिक पांड्या नो डाउट देखो बल्लेबाजी से अच्छा कर सकते हैं, अगर बॉलिंग कराएंगे तो फिर डेफिनेटली अच्छे चॉइस है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के, है कि नहीं है। अब बॉलिंग नहीं करवाए हैं तो भाई क्या करें, तो अगर बॉलिंग नहीं करवाए ना आज के मैच में भी, तो सूर्य कुमार यादव ही अच्छा हो सकता है आज कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए। ग्रैंड लीग में सूर्य कुमार यादव को ज़रूर कैप्टन ट्राई करना। हार्दिक पांड्या को चाहो तो स्मॉल लीग में करके चलो, पता नहीं बॉलिंग करा ले, लेकिन बंदा कराया नहीं है, सिंपल सी बात है, ठीक है। इसके बाद में आप अगर देखिए हसन मिराज, भैया लास्ट मैच में देखो मैं इनको ना ड्रॉप करके दिया था, लास्ट से लास्ट मैच में ड्रॉप करके दिया था। क्यों दिया था? यही रीज़न था मेहंदी हसन मिराज का, क्योंकि बंदा को मुझे पता है लोगों का सिलेक्शन है ही, लेकिन ये फ्लॉप हो सकता था। और अगर आप मेरा आ, कल का लास्ट मैच का भी वो देखोगे तो उसमें भी एक टीम में मैंने मेहंदी हसन मिराज को ड्रॉप ही करके दिया है, जो ग्रैंड लीग वाला था, क्योंकि मुझे पता है कि ये मौके शायद से इसको ना मिले। बल्लेबाजी पहले आ रहा है तो ऐसे में तो मौका मिलेगा डेफिनेटली, लेकिन फर्स्ट इनिंग बॉलिंग के केस में हो सकता है मौका ना मिले। आप लोगों ने देखा मौका ज़्यादा दिया नहीं। रियाद हुसैन को पूरे मौके मिलेंगे, लास्ट ओवर में विकेट निकाल के गया, तो ये एक ज़बरदस्त चॉइस है, अच्छा चॉइस है, ठीक है।
इसके बाद में महमूदुल्लाह ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, देखो लास्ट मैच में परफॉर्मेंस दे के आया है। फर्स्ट मैच में ही मैंने महमूदुल्लाह को ट्राई किया था, याद होगा आपको। तो जिनका सिलेक्शन नहीं होता ना उन पे मेरा नज़र है, और मैं आपको ऐसे कुछ पिक्स बताता हूँ जिनका सिलेक्शन कम है और इनमें आपको स्कोर करते हुए दिख सकते हैं, आपके जीएल के लिए काम आ सकते हैं, ठीक है। और इनके चलने के चांसेस कई बार थोड़े ज़्यादा होते हैं, ठीक है। इसके बाद में वॉशिंगटन सुंदर और रियान पराग। देखो दोस्तों, वॉशिंगटन सुंदर की मैं बार बार हर मैच में एक चीज़ बता रहा हूँ, मौका नहीं मिल रहा, मौका नहीं मिल रहा, लेकिन जिस दिन मौका मिलेगा बंदा करके आएगा। ऑफ स्पिनर है, सामने लेफ्ट हैंड ही है, लोगों को यही लग रहा है या फिर वो दे भी नहीं रहे हैं, सबको पता है कि वॉशिंगटन सुंदर को मौका नहीं मिल रहा, लेकिन तब भी देखो करते करते चौरासी पॉइंट्स लेके बैठा हुआ है। तो जिस दिन मौका मिल जाएगा ये बंदा कमाल कर रहा है, मौका की बात है बस। तो ग्रैंड लीग में लेना और डेफिनेटली वीसी कैप्टन भी आप सोच सकते हो, ठीक है, लेकिन मौका नहीं मिल रहा, बस ये एक बात है। नहीं मिलेगा कोई बात नहीं, आपकी मर्जी, आप मत करो, सेफ जाना चाहते हो सेफ जाओ, मत करो, लेकिन जीएल में डेफिनेटली ऐसे कमाल करने चाहिए। इसके साथ में रियान पराग की बात कर लेते हैं। ओवर्स भी मिले लास्ट मैच में, बल्लेबाजी से कुछ खास नहीं, मौका कम मिल रहा है, नीचे में है दोस्तों। बस ऊपर अगर होते ना बल्लेबाजी में तो थोड़ा सा कह सकता, लेकिन अभी मैं ज़्यादा उनके बारे में नहीं कहूँगा। जितना मैंने वॉशिंगटन सुंदर के बारे में उतना मैं रियान पराग के बारे में नहीं कहूँगा, बस इतना ही समझ। अर्शदीप सिंह मेन गेंदबाज भाई, मस्ट है pick. Varun Chakravarthy definitely wickets निकाल ही देते हैं, फंसाते हैं, पिच पे बहुत बढ़िया करते हैं, तो ये दोनों पिक भी अच्छे रह जाएंगे। और हमारे पास में हो गए इंडिया की तरफ से छः खिलाड़ी। <clears throat> अब एक खिलाड़ी मैं इंडिया की तरफ से ले सकता हूँ, ठीक है। अब बात कर लेता हूँ कि मैं बांग्लादेश के चार खिलाड़ी, तो ऑलरेडी मैं एक खिलाड़ी रियाद हुसैन को ले चुका हूँ। Mustafizur Rahman first inning bowling के केस में मुस्तफिजुर रहमान एक अच्छी चॉइस है, आप ट्राई कर सकते हो। अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे तब भी आप मुस्तफिजुर रहमान को रख सकते हो, लेकिन थोड़ा सा बल्लेबाजी पीछे इसको दिमाग में रखता हुआ चलना पड़ेगा। तो Mustafizur Rahman first inning bowling के केस में डेफिनेटली मैं सोच सकता हूँ, लेकिन अगर फर्स्ट इनिंग नहीं आ रहा तो मैं इनको ड्रॉप कर सकता हूँ। और इनकी जगह पे देखिएगा, ध्यान में रखिएगा, आज के मैच में दो चेंजेस आपको देखने को मिल सकता है। एक तो मयंक यादव के जगह पे हो सकता है हर्षित राणा खेल जाए। फर्स्ट इनिंग बॉलिंग के केस में हर्षित राणा को आप लोग डेफिनेटली लेना, विकेट्स निकाल देगा बंदा, क्योंकि बांग्लादेश के विकेट्स गिर जाएंगे, है ना, गिरते ही हैं वो, गिरा देंगे। और Harshit Rana first inning bowling के केस में बहुत अच्छे रहे। ऐसे में आप लोगों को ध्यान में रखना, रियान पराग, नीतीश रेड्डी को शायद से ज़्यादा मौका ना मिले, टॉप ऑर्डर मैच जिता के आ जाए, लेकिन हर्षित राणा को डेफिनेटली ले लेना भाई आप लोग, ठीक है। इसके बाद में आते हैं तो ये तीन जो है अपने गेंदबाज हो गए, चौथा हार्दिक पांड्या हो गए गेंदबाज। बाकी देखो अभिषेक शर्मा इनके पांचवें गेंदबाज भी आ गए। बस हमारे पास में दो नहीं बचे, वो कौन है? एक तो वॉशिंगटन सुंदर और रियान पराग, जिससे हम लोग उम्मीद कर सकते हैं। या आपको एक चेंज और देखने को मिल सकता है, हो सकता है रवि बिश्नोई का इंक्लूड किया जाए, तो अगर वो भी आते हैं, मैं बता दूं आप लोगों को, बेहतरीन पिक, तगड़े खिलाड़ी, डेफिनेटली लेना। कैप्टनसी वीसी भी ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग में, वो आपकी मर्जी है, लेकिन डेफिनेटली लेके चलना भाई। बॉलर्स में कैप्टन वाइस कैप्टनसी नहीं करते हैं लोग, लेकिन मैं आप लोगों को बता दूं डेफिनेटली करो, जैसे अर्शदीप, रवि बिश्नोई, हार्दिक पांड्या, डेफिनेटली हार्दिक पांड्या का तो लोग जाते ही हैं, लेकिन डेफिनेटली बॉलर्स में कोई जाता नहीं है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी करने, आप लोग कर सकते हो <clears throat> ठीक है, क्योंकि भाई इंडिया का टीम है, विकेट्स गिरा ही सकता सामने का। इसके बाद में आते हैं हम लोग, ये ऑलमोस्ट हमारा <clears throat> समझ लो इंडिया बॉलिंग फर्स्ट में ये कंप्लीट कम मतलब टीम जो है फिक्स हो गया समझ लो, इससे ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। ये सात खिलाड़ी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाएंगे इंडिया बॉलिंग फर्स्ट के केस में। अगर इंडिया बॉलिंग नहीं करता तो <clears throat> ठीक है, ध्यान में रखना गाइस, ऑफ कर दूं, साउंड बहुत बेकार तंग करेगा। तो इंडिया बॉलिंग फर्स्ट में ये टीम कंफर्म है समझ लो, ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग हार्दिक पांड्या पे ऐसे में आप चाहो तो अगर आपको लगता है बॉलिंग नहीं आएगा तो उसकी जगह पे एक आध एक्स्ट्रा बॉलर ले सकते हो जिसको आपको उम्मीद है, और फिर ऐसे में आप हार्दिक पांड्या को बाहर भी कर सकते हो, लेकिन रख के चलेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, पता नहीं अनसर्टेनली कभी बॉलिंग करा दे। तो इंडिया बॉलिंग फर्स्ट में ये ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब आते हैं इंडिया बैटिंग फर्स्ट, क्योंकि बल्लेबाजी पिच है, तो ऐसे में देखो हर्षित राणा को आप, हर्षित राणा हो चाहे मयंक यादव हो, आप सोच सकते हो, लेकिन हम लोग अगर चाहें तो एक एक्स्ट्रा बैट्समैन लेके चल सकते हैं, जैसे नीतीश रेड्डी है, वो बैटिंग भी करके दे रहे हो, साथ ही साथ में बॉलिंग भी है, मौका है। तो ऐसे केस में आप नीतीश रेड्डी के साथ में जाइए, जाएंगे तो भी आपके लिए अच्छा होगा, ठीक है। तो ये कुछ टीम कॉम्पोजिशन हो चुका है आपके लिए। अगर आप चाहते हैं कि भैया अब देखो लोग क्या है, यही फंस जाएंगे कि यार संजू सैमसन को क्या करें, तो दोस्तों आप लोग एक कमाल का काम कर सकते हो। अगर इंडिया बॉलिंग फर्स्ट आए तो हो सकता है नीतीश रेड्डी पे लोग ना जाए और लास्ट मैच में अच्छा परफॉर्मेंस, अगर फिर से एक मौका दे दिया तो भाई कमाल हो जाएगा। तो आप लोग देखो तो लोग फंस जाएंगे। ऐसे केस में आपको क्या करना है, संजू सैमसन को बाहर करना है, यहाँ से हर्षित राणा या मयंक यादव जिसको भी बॉलर ले रहे हो इंडिया बॉलिंग फर्स्ट के केस में, तो ये टीम करना। संजू सैमसन पे एक रिस्क ले जाना, रिस्क ले जाना, रिस्क लेके यहाँ पर लिटन दास को ले लेना। लिटन दास, रियाद हुसैन आपके पास में दो आ गए, और अब हमको पता है कि यहाँ पर बैटिंग पहले किया कर रहा है बांग्लादेश, तो ऐसे केस में दो बल्लेबाज आप लेके, एक बल्लेबाज ले लीजिए, वो आप एन शांतो को ले सकते हैं या तौहीद हृदय। हम लोग कहते हैं कि चलो एन शांतो को ही लेते हैं, क्योंकि भाई टॉप ऑर्डर पे बल्लेबाजी लिटन दास ने अच्छा करा, उसके बाद में एन शांतो ने भी थोड़े अच्छे परफॉर्मेंस दे दिए, अभी देखो रन बनेंगे तभी सेकंड इनिंग में नीतीश रेड्डी का भी बैट, बैटिंग मिलेगा, तो इस वजह से नीतीश रेड्डी को भी हम लोगों ने इंक्लूड किया और बॉलर्स को भी इंक्लूड किया, क्योंकि हर्षित राणा होगा वो डेथ में विकेट निकाल जाएगा। नीतीश रेड्डी को चलो एक विकेट मिल गया, बाद में यार रन पड़े हैं क्योंकि बांग्लादेश ने रन बनाए हैं तो नीतीश रेड्डी का भी थोड़ा बहुत बैटिंग आ जाएगा। तो ऐसे केस करके मैं टीम बना रहा हूँ, तो आप लोग इसमें सोच लीजिए कि एक और <clears throat> ले सकते हैं, वो ये है कि मेहंदी हसन मिराज बैटिंग फर्स्ट के केस में थोड़ा सा <clears throat> रन बना जा रहे हैं और फिर बॉलिंग का भी एक चांस रहता है। लेकिन इतना ही नहीं है, आप इसकी जगह पे महमूदुल्लाह को भी ट्राई कर सकते हो। तो देखो महमूदुल्लाह, रियाद हुसैन एंड शांतो, लिटन दास, आपके सामने ये टीम पड़ा हुआ है। देखो <clears throat> अगर ये बांग्लादेश का टीम पहले बैटिंग कर रहा है और इंडिया बॉलिंग कर रहा है तो ये टीम भी आप बना सकते हो जिसमें संजू सैमसन पे एक रिस्क लिया जा सकता है और फिर इस किस्म का टीम बनाया जा सकता है, क्योंकि आपको सात खिलाड़ी मिलेगा इंडिया की तरफ से। तो ये एक टीम है, पहले मैं बता दूं। दूसरा टीम, अगर आप संजू के साथ जाना चाहते हैं तो फिर आपको नीतीश को बाहर करना होगा, या आप लोगों को देखना होगा कि नीतीश भाई पूरी बॉलिंग कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अब ऑब्वियसली लास्ट मैच में जिस किस्म का उसने बॉलिंग किया, मुझे तो महसूस हो रहा है कि भाई बॉलिंग करेगा। हाँ, तो ऐसे में आप लोगों को क्या क्या करना है, सिंपल सी बात है, बॉलिंग फर्स्ट में दूसरा वही चीज़ है, हर्षित राणा को अगर नहीं लेना चाहते तो हर्षित राणा को बाहर कर दो, फिर आप नीतीश रेड्डी के साथ में और संजू सैमसन के साथ चले जाओ, लिटन दास को बाहर कर दो, और इसमें मैं आप क्या करो, यहाँ पर एक चीज़ देख लेने दो, मेरे पास आ चुका, हाँ बॉलर्स तो मुझे लेना ही होगा, एक बॉलर मुझे यहाँ से लेना होगा, वो जैसे कि मान लो मुस्तफिजुर रहमान हो गया या टस्किन अहमद हो गया, जैसे सेकंड इनिंग में टस्किन अहमद अच्छी विकेट निकाल जाता, तो हम लोग यहाँ पर से नीतीश रेड्डी को भी पिक कर पाएंगे, समझ रहे हो। जो हमारा बॉलर था, चाहे वो हर्षित राणा हो, क्योंकि नया आ रहा है तो हर्षित राणा को कितने विकेट, मान लो एक विकेट मिल गया, वही विकेट जो है हमको मुस्तफिजुर ने निकाल के दे दिया या टस्किन ने निकाल दिया, तो भी ये टीम कंप्लीट हो जाता है, समझ रहे हो। तो बस इस किस्म का ही आपको टीम बनाना पड़ेगा। महमूदुल्लाह की जगह पे आप चाहो तो देखो सिलेक्शन नहीं है, जीएल में मैं महमूदुल्लाह के साथ में जाना पसंद करूंगा, लेकिन अगर आप स्मॉल लीग में जा रहे हैं तो मेहंदी हसन मिराज के साथ जाइए, <clears throat> क्योंकि महमूदुल्लाह शायद से ही बहुत कम लोग लेके आएंगे, चलेगा भी तो ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने पड़, पड़ने वाला, लेकिन अगर लेके आ जाएंगे महमूदुल्लाह तब थोड़ा सा दिक्कत हो जाएगा। तो आप लोग समझ लीजिए, महमूदुल्लाह आपके टीम के सामने कोई भी लेके आया तो आपको डर के रहना है, क्योंकि वो चल सकता है। इसी के साथ में रिंकू सिंह है, फिर से अगर प्रमोट कर दिया तो भाई काम खराब हो जाना है, ठीक है। तो कुछ इस किस्म का आपको टीम बनाना है। तो आशा करता हूँ आप लोगों को समझ में आया। अभी के लिए मैं ये टीम बना के चल रहा हूँ क्योंकि मुझे पता नहीं है। और यहाँ ये टीम क्या, मैं टस्किन को भी यहाँ से बाहर कर दे रहा हूँ, मैं रहमान को लेके चलता हूँ। अगर बॉलिंग आ गया तो आप लोग समझ ही पाएंगे कि रहमान इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये आप लोगों के सामने है भाई, इस टीम को मैं लेके रखा हूँ, ये टीम बना के रखा हूँ। आप इस टीम के साथ में अभी कॉन्टेस्ट चाहो तो ज्वाइन कर सकते हो, लेकिन थोड़ा सा लेट करिएगा, बारिश का चांस है, और बारिश का चांसेस में आप लोग कॉन्टेस्ट लास्ट मोमेंट पे ज्वाइन करें तो ही ज़्यादा अच्छा रहता है, है कि नहीं है। जैसे कि जिससे कि आपका सेफ रहे हर चीज़, पहले से कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लो, बाद में टीम ना दे पाए या टीम लग ना पाए, बारिश का कुछ सीन रहे, कुछ भी हो सकता है। अब कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात कर लेते हैं दोस्तों।
दोस्तों वैसे तो यार सूर्य कुमार यादव बहुत अच्छे चॉइस है कैप्टनसी के, मेरा मन भी है कैप्टनसी देने का या वाइस कैप्टन देने का। अब देखो हार्दिक पांड्या बॉलिंग करा गया फिर दिक्कत हो जाएगा, तो आप हार्दिक पांड्या को दुनिया भर के लोग करके जा रहे हैं तो आप कर सकते हैं। फर्स्ट इनिंग बॉलिंग में मैं आर्शदीप को कर सकता हूँ फिर से कैप्टन, ठीक है, और वीसी जो है सूर्य कुमार यादव को कर सकता हूँ या फिर हार्दिक पांड्या को कर सकता हूँ, ध्यान में रखना ये एक टीम रहेगा। और दूसरा हार्दिक पांड्या सूर्य कुमार यादव वीसी कर सकते हो, या ऐसा है कि सूर्य कुमार यादव को कैप्टन कर दिया और वीसी जो है आपने आर्शदीप को कर दिया। तो कुछ इस किस्म का आपका टीम कॉम्पोजिशन रहेगा। बाकी हम लोग फाइनल डिसीजन लास्ट मोमेंट पे ले लेंगे कि क्या कैप्टनसी करने वाले हैं, किसको वाइस कैप्टन करने वाले हैं। तो आप लोग हमारे TELEGRAM पे जुड़ जाइए, TELEGRAM का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में मैंने पिन कर दिया, वहाँ पर मैं समझा दूंगा। तो ऑब्वियसली मैंने सारा चीज़ समझा दिया और लगता है और ज़्यादा कुछ है नहीं, बस कुछ पंटर्स पिक की मैं आप लोगों को बात बता दूं जिनमें आप लोग ज़रा जीएल में अगर सोचेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो अभी तक मैंने सिर्फ और सिर्फ बताए थे इंडिया की तरफ से, तो तस्कीन अहमद अच्छा करना जानता है भाई, बहुत अच्छे पर विकेट निकालता है। टी शाकिब लास्ट मैच में भी आप लोगों ने देखा विकेट्स निकाल के दिया इंडिया के सामने, ठीक है। इसके बाद में महमूदुल्लाह, ऑब्वियसली अगर मैं बात करूं यार इन जिनका सिलेक्शन नहीं है ना, वैसे तो मैं डेफिनेटली कह सकता था कि हाँ ये नहीं चल रहा, जैसे एम परवेज यार ये तो सबको पता है बाहर जाएगा, है ना, लेकिन कुछ खिलाड़ी ऐसे हैं, नए खिलाड़ी ऐसे हैं जो अच्छे परफॉर्मेंस दे जा रहे हैं, वो सिर्फ इंडिया की तरफ से, बांग्लादेश की तरफ से नहीं हो सकता, इतना ही कहना चाहूँगा। तो ये धीरे जैसे कि खिलाड़ी बहुत खेला हुआ है तो अच्छा हो सकता है कि नहीं है। वाशिंगटन सुंदर खेला हुआ है, बहुत टाइम से खेल रहा है, एक्सपीरियंस्ड है, दमखम है बंदे में, तो बस इन लोगों का नाम बोलना ज़रूरी है। रवि बिश्नोई, हर्षित राणा, बाकी यहाँ पर शोरीफुल इस्लाम भी है, लोगों का नज़र नहीं रहता है तो बस वो है रोटेशन वाला खिलाड़ी है, बस बांग्लादेश की तरफ से तो ज़्यादा ना सोचे तो ज़्यादा अच्छा है। आप लोगों को सेफ ही टीम बताता हूँ भाई, सेफ टीम के साथ मैं इस टीम के साथ मैं अभी रखूँ ना, है कि नहीं है। चलिए मिलते हैं तब तक TELEGRAM पे, TELEGRAM का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, टाटा बाबा, जय हिंद, जय भारत, लव you all.